हेलो फ्रेंड, मैं जिया आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Open4Profit में। और दोस्तों आज के इस इवनिंग सेशन के अंदर फटाफट मार्केट का जायजा लेते हैं, क्योंकि मार्केट में थोड़ा सा बेरिश मोड है, लोगों का कहना है। ओके, लोगों का कहना है थोड़ा सा बेरिश मोड है, प्राइस नीचे गिर रहा है, लेकिन ये क्यों गिर रहा है और बाकी लोग इसके बारे में क्या सोच रहे हैं, कौन मौका ढूंढ रहा है, हमें उस पर फोकस करना है। ठीक है, अभी मार्केट का हाल ऐसा है कि जो दिख रहा है वो नहीं है और जो नहीं दिख रहा है वो है। ओके, तो वो थोड़ी सोचने वाली बात है। और प्राइस देखिए, वन आवर का वापस से चार्ट आपके सामने है और ट्रायंगल है। ट्रायंगल के अंदर कोशिश करते करते प्राइस नीचे आया और प्राइस वापस से जो एक नीचे वाला एक हमारा जो सपोर्ट था, लगभग कह सकते हैं इसने जो बॉटम मारा है 31,360 के आसपास मारा है। और अगर हम ये चेक करते हैं कि इसने जैसे कि अपना जो ऑल टाइम हाई मारा है वहाँ से लेके अभी तक जो इसकी एक ड्रॉप हुई है वो लगभग 25% के आसपास हुई है। और हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये 28,000, 27,000, 25,000 के आसपास आ जाए, ऑन एन एवरेज 25,000 के आसपास आ जाए। और वहाँ तक अगर आ जाता है तो that will be an opportunity. अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं बताऊँगा कि btc का जो मार्केट कैप था वो बाई दिसंबर मेरे ख्याल से सिर्फ btc का, अ, साढ़े सात सौ बिलियन डॉलर के आसपास था। और अभी जो मार्केट में ये सेल ऑफ हुआ है, सेल ऑफ किसने किया वो भी मैं बताऊंगा आप लोग को। तो उसके बाद क्या हो गया, ये जो मार्केट कैप है लगभग 600 बिलियन के आसपास है राइट now जो मैं वीडियो कर रहा हूँ, हो सकता है प्लस माइनस हो, यानी कि 150 बिलियन जो है इसमें से गायब हो गया है। और दूसरी चीज़, राइट now ये 55 मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है, बट एक पॉजिटिव साइन यहाँ पे ये है जो मैं फटाफट आपको पहले दिखा देता हूँ। ये तो 4 आवर का चार्ट है, ठीक है, जिसको लेके मैं ट्रेड कर रहा हूँ ऑन octafx, वो भी मैं आपको बता दूंगा क्या है। तो 4 आवर के हिसाब से मुझे यहाँ पे सेल का सिग्नल मिला था, ओके, और प्रेशर नीचे नीचे था, इसके लिए मैं कह रहा था कि ट्रायंगल ब्रेकआउट होगा तो प्राइस नीचे जा सकता है। और अभी जो मुझे लग रहा है कि इसको जो एक बॉटम पे जो सपोर्ट है 30,260 के आसपास है, ठीक है। तो ये 4 आवर का चार्ट है। और अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ 4 आवर के चार्ट पे मूविंग एवरेजेस दिखा रहा हूँ यहाँ पे। अब मूविंग एवरेजेस यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नीचे वाली जो मूविंग एवरेज है वो 200 मूविंग एवरेज है, ओके, सिंपल मूविंग एवरेज 200 को अगर ये तोड़ दिया इसने, कैंडल इसके नीचे क्लोज हो गया, 4 आवर का चार्ट है, 3.5 घंटे बचे हैं, तब चीज़ें थोड़ी सी बेरिश हो सकती हैं और हमारा जो एक्सपेक्टेड एक लेवल है 25,000 के आसपास प्राइस आ सकता है। और मोस्टली क्या रहता है कि अगर ये इसको नहीं तोड़ पाता है तो 200 मूविंग एवरेज, जो मेरी एक मूविंग एवरेज की जो वीडियो थी, आ, उसके अंदर मैंने कहा था कि ये एक बाउंस बैक लेवल होता है, 100 बाय द डिप होता है और 200 क्या रहता है कि अगर प्राइस 200 से ऊपर हो तो जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं उनकी जो पहली चॉइस ये रहती है कि 200 से अगर ऊपर आ गया तो बाय कर लो, 200 से अगर नीचे चल रहा है तो सेल कर दो। तो ये दो सिनेरियो हो सकते हैं।
तो 200 मूविंग एवरेज पे ये कैंडल है अभी अटका पड़ा है, देखना है कहाँ क्लोज होता है। ओके, उसी हिसाब से आप और हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। ओके, अब ये सेल ऑफ कहाँ से हो रही है? As per the details what we have कि there is an increase selling at Coinbase premium, और एक दिन पहले जो वेल्स थे उनके द्वारा जो बड़े बड़े जितने एक्सचेंजेस थे वहाँ पे btc डिपॉजिट करे गए थे। ओके, जैसे कि मैं आपको टेलीग्राम पे मैसेज करता हूँ कि इनफ्लोज आ रहा है एक्सचेंज वगैरह पे, तो वहाँ पे वो डिपॉजिट किए गए थे। दैट मीन्स एक अंदेशा था कि वहाँ से सेल ऑफ हो सकता है। ओके, अब ये जो सेल ऑफ हो रहा है ये this is not from the investors. इसमें दो कैटेगरीज आ गई हैं। अब एक आ गई है रिटेलर्स जो आप और हमें, और उसके बाद आ जाते हैं थोड़े बड़े खिलाड़ी आ जाते हैं, वेल्स आ जाते हैं, और उसके बाद बड़े बड़े इन्वेस्टर्स आ जाते हैं, इंस्टीट्यूशंस आ जाते हैं जो बिलियंस वगैरह में ट्रेड करते हैं। तो राइट नाउ क्या हो रहा है कि जो एक मिड लेवल के जो वेल्स हैं, ठीक है, जो फटाफट अपना मुनाफा कमाना चाहते हैं, एक मार्केट ऊपर जा रहा है, बल्क में बेचना, बल्क में सेंड करना, तो they were waiting for forty K कि चालीस हज़ार के अगर ऊपर आ जाता है तो हम फटाफट माल बेच देंगे। अब उनके अंदर थोड़ी बहुत दुविधा ये चल रही है कि क्या ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा। प्राइस धीरे धीरे आ रहा है, मार्केट में सेंटीमेंट बन गया है कि भाई अब पैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार जो है एक रेजिस्टेंस है, उसको तोड़ेगा तो ही जाएगा। अगर उससे नीचे आ जाता है, तैंतीस हज़ार चार सौ के नीचे आ जाता है जो कि एक सपोर्ट है, तो प्राइस और नीचे जा सकता है। बिकॉज ऑफ दैट जो चौंतीस हज़ार छः सौ के आसपास है, हंड्रेड मूविंग एवरेज हमें दिख रहा है, उसको ब्रेक किया है, तो वहाँ से थोड़ा बहुत सेल ऑफ हो रहा है। ओके, सेल ऑफ तो हो रहा है, लेकिन जो इंस्टीट्यूशंस हैं, grayscale वगैरह है, वहाँ पे जो है उनके वैलेट्स वो भरते जा रहे हैं। ठीक है, ये स्टैट्स पे बहुत ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप स्टैट्स पे ध्यान नहीं देंगे तो आप जो चीज़ देख रहे हैं, ठीक है, वो एक गलत चीज़ आपको दिखेगी। हो कुछ रहा है लेकिन आप समझोगे कुछ और। ओके, तो यहाँ पे जो सेल ऑफ हो रहा है ये भी हो सकता है कि अब जैसे कि इंस्टीट्यूशंस आ रहे हैं अंदर खरीदने के लिए, उनको सस्ते भाव में चाहिए, सस्ते भाव में कैसे लाएंगे, चलो भाई मार्केट को थोड़ा सा गिरा दो, क्योंकि मार्केट में चारों तरफ पॉजिटिव न्यूज़ है, कहीं भी कोई ख़राब न्यूज़ नहीं है। इससे पहली वाली वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि bitcoin is bullish. Okay, Biden का स्टेटमेंट ले लो आप, रिपल का देख लो कि रिपल का जो पहले एक एडवाइज़र था वो अब बाइडन की टीम के अंदर आ गया, यूएस ट्रेजरी के अंदर आ गया है। तो ये सब एक पॉजिटिव चीज़ है। ब्लैक रॉक की बात कर लो, ठीक है, उन्होंने आ, उन्होंने एसईसी के पास कुछ फाइलिंग की है कि उनके दो जो कुछ फंड्स हैं उसके अंदर bitcoin फ्यूचर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं वो। तो यहाँ पे मैं आपको ये कहूँगा कि कुछ पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट ये देखो कि एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है और मेरे हिसाब से ये जो आ रहा है इसके बाद शायद ही हमें अपॉर्चुनिटी ना मिले। हो सकता है हमें पच्चीस हज़ार की अपॉर्चुनिटी मिल जाए, हो सकता है हमें बाईस हज़ार की अपॉर्चुनिटी मिले। अगर वहाँ तक भी आएगा तो लोगों में बहुत वो पैनिक हो जाएगा, यार ये तो ख़त्म हो गया, तो ख़राब हो गया। ऐसा नहीं है, क्योंकि मेरे हिसाब से पच्चीस हज़ार भी जो लेवल है वो काफ़ी अच्छा होगा। चालीस से पच्चीस यानी कि आप समझ लो कि पंद्रह हज़ार की नीचे गिरावट है और वहाँ से अगर पुल बैक लिया वापस से चालीस, तो हर एक btc पे पंद्रह हज़ार का मुनाफा होगा। आप इमेजिन कीजिए पंद्रह हज़ार डॉलर की मैं बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों इस सेशन को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले ये कहूँगा कि वीडियो पसंद आ रही है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक दीजिए। आप में से जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ऑल पे, ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है वो आप लोग से मिस ना हो। क्योंकि माहौल ऐसा है, मार्केट ऐसा है कि पल पल की खबर होनी चाहिए, पल पल क्या ट्रेड लेना है वो भी समझ में आना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे वापस आपको कहूँगा octafx जो है उसको एक बार देख लेना, ये इसकी वेबसाइट है, यहाँ पे आप डायरेक्टली साइन अप वगैरह कर सकते हैं, अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और हमेशा की तरह मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि पहले डेमो में ट्राई करो। ओके, डेमो अच्छा लगता है then only you should go with the live account. और ट्रेडिंग सिग्नल्स वगैरह सारे चीज़ मेरे पास से मिल जाएंगे। और इसमें ट्रेड करने का बेनिफिट ये है कि हम स्कैल्पिंग में ट्रेड करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। एक बार टेलीग्राम पे मैंने पोल रखा था कि एक दिन में कितनी इनकम होनी चाहिए कि वो सफिशिएंट है, तो मुझे बहुत ज़्यादा लोगों ने ये कहा था कि एक हज़ार तक भी अगर कमा लेंगे तो बहुत है। तो यहाँ पे आप इमेजिन कीजिए पच्चीस पच्चीस डॉलर कमा रहे हैं तो वो पंद्रह सौ सत्रह सौ रुपये के आसपास हो जाता है। तो चालीस पचास डॉलर आप आराम से कर सकते हैं इन स्कैल्पिंग। तो साइन अप करना है तो लिंक वगैरह सब कुछ डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ऑफर चल रहा है प्रोमो कोड का, डिपॉजिट इतना करेंगे वो डबल हो जाएगा। ठीक है, तो सब कुछ देख लेना, बढ़िया लगे then only you should go for it. तो जब आपको ट्रेडिंग करना है तो आपको ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स पे जाना है और एम टी फोर के सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, एम टी फाइव के सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो जैसे कि मैं वेब प्लेटफॉर्म पे कर रहा हूँ राइट नाउ, तो वेब प्लेटफॉर्म पे हमें क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से पेज दिख जाएगा। और यहाँ पे मेरे कुछ ट्रेड्स हैं जो ऑलरेडी चल रहे हैं, जैसे कि जो मार्केट थोड़ा सा नीचे गिर रहा था तो मैंने फटाफट यहाँ पे एक सेल की पोजीशन डाली। यहाँ पे ये जो लाइन देख रहे हैं यहाँ पे सेल की डाली। और आप यहाँ पे ये नोटिस करना कि जैसे पाँच हज़ार की मेरे पास मार्जिन थी, तो मेरा भी मार्जिन यूज़ हुआ है लगभग कह सकते हैं कि 160 मार्जिन यूज़ हुआ है और मैं पॉइंट ज़ीरो फाइव का लॉट कर रहा हूँ। Point zero five is nothing but पाँच हज़ार का मैं लॉट कर रहा हूँ वन सिक्सटी डॉलर को लेके। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जैसे प्राइस नीचे गया यहाँ पे मुझे प्रॉफिट दिख रहा है इक्कीस डॉलर का। अगर मुझे सपोज कीजिए ये प्रॉफिट यहाँ पे बुक करना है तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करता हूँ क्लोज, तो मेरा यहाँ पे क्या रहेगा इक्कीस डॉलर का जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे मेरा बुक हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे जो है मैंने दो बाई लिमिट डाल कर रखी है। बाई लिमिट का मतलब क्या हो गया कि अगर प्राइस इस रेंज पे आता है, पहला ये जो है, तो यहाँ पे मेरी एक बाइंग की लिमिट लग जाएगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव की, और उसके बाद तीस हज़ार दो सौ साठ पे मैंने डाल कर रखा है। मैंने ये दो लेवल पे इसलिए डाला है क्योंकि यहाँ पे जो है एक अच्छा खासा कुछ एक सपोर्ट जैसा है थोड़ा बहुत, ताकि प्राइस यहाँ पे हिट होके प्राइस ऊपर जा सकता है।
और यहाँ पे मज़े वाली चीज़ ये है कि आप इसके साथ में यहाँ पे सेल लिमिट भी डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल अब मैं चाहूँ तो यहाँ पे राइट क्लिक करके सेल लिमिट ऊपर डाल सकता हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखो सेल लिमिट यहाँ पे लग गई, यानी कि जब प्राइस ऊपर जाएगा तब यहाँ पे एक सेल लिमिट होगी, शॉर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप मल्टीपल पोजीशन ओपन कर सकते हैं, कितनी भी आप सेल ओपन करना है सेल कर सकते हैं, जितनी आप बाय चाहे बाय ओपन कर सकते हैं। और यहाँ इसको कैंसिल करना है तो मैं यहाँ से सेल को कैंसिल कर देता हूँ। आ, इसमें आपको ऑर्डर कैसे प्लेस करना है, यहाँ पे ये जो प्लस की साइन है इस पर आपको क्लिक करना है। इस तरह से बॉक्स आएगा और सिंबल btc, कितनी वॉल्यूम आपको बाय करना है, स्टॉप लॉस, टेक प्रॉफिट आप लगा सकते हैं साथ में। और मार्केट एग्जीक्यूशन करना है, यानी कि ऑन द स्पॉट जो करंट मार्केट चल रहा है उस पर आपकी बाइंग हो जाएगी, यानी कि ये जो रेड वाला है यहाँ पे बाइंग हो जाएगी और यहाँ पे सेलिंग हो जाएगी। और यहाँ से आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, मतलब कि पाँच पाँच डॉलर दस दस डॉलर की आप ट्रेड फटाफट कर सकते हैं, मल्टीपल ट्रेड ले सकते हैं और by end of the day आप कम से कम डेढ़ सौ दो सौ डॉलर कर सकते हैं। अब इसका मतलब ये है कि थोड़ी सी टेक्निकल एनालिसिस की नॉलेज होनी चाहिए। आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ब्लाइंडली यहाँ पे करना है, कहीं भी करना है, एनालिसिस आनी चाहिए। और जैसे कि मैं ये चार्ट पे देख रहा हूँ, मैंने फोर आवर का चार्ट ओपन किया btc का और यहाँ पे मेरा इंडिकेटर वगैरह मैंने डाल के रखा है, तो मुझे इंडिकेटर बताता है कि अभी जैसे इकतीस दो सौ चौरासी इसको हिट कर दिया है और ये तीस दो सौ साठ के आसपास जा सकता है, लास्ट टारगेट है, क्योंकि यहाँ पे जो है इसको सपोर्ट है। इसके लिए मैंने यहाँ पे बाइंग पोजीशन डाली है कि यहाँ पे हिट होगा तो फिर प्राइस हम ऊपर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, पच्चीस तीस जो भी डॉलर मिलेगा फटाफट हम उसको काट लेंगे। तो इस हिसाब से हमें स्कैल्पिंग करनी है इसके अंदर। नेक्स्ट मैं बात करता हूँ स्कॉट मिनट की बात करता हूँ। उन्होंने 11 जनवरी को ट्विटर पे एक स्टेटमेंट दिया था कि जिस स्पीड से btc चालीस हज़ार के आसपास तक गया है तो वो ऑफकोर्स वहाँ से छोटा मोटा एक करेक्शन लेगा। उन्होंने उस समय ये भी कहा था कि थोड़ा सा सेल ऑफ कर दो क्योंकि ये वापस से नीचे आएगा और उसके बाद से इसमें चढ़ाई होगी। तो उन्होंने ये भी कहा है कि ठीक है ये नीचे तो आया है, हो सकता है कि बीस हज़ार के आसपास आ जाए या बाईस हज़ार के आसपास आ जाए, बट उन्होंने ये कहा है कि इसका जो टारगेट है वो फोर लाख डॉलर के आसपास जाएगा, ठीक है। तो कोई ये नहीं कह रहा है कि ये ऊपर जाएगा नहीं, ओके जाएगा। अगर आप पैनिक को झेल सकते हो तो आपके माइंड में पॉजिटिव चीज़ आएंगी, वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे सारी चीज़ें ठीक ठाक लग रही है और मुझे तो बढ़िया लग रहा है कि यार नीचे आ जाता है तो हम बाय कर लेंगे, ठीक है। तो ethereum ने कहाँ पे टच किया, 1190 के आसपास लमसम टच कर दिया। कहाँ टच किया आप खुद देखो स्क्रीन के ऊपर, ये है डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग वेज पैटर्न का बॉटम, आप खुद देख लो एग्जैक्टली वहाँ पे हिट किया है और वहाँ से बाउंस हो रहा है। अब अगर ये बाउंस करके अगर 50% भी बीच में चले गया, मीडियन लाइन के अंदर ऊपर चले गया तो बहुत ज़्यादा चांसेस है वापस से 1340 1360 टच करेगा, उसको ब्रेक करेगा तो ऊपर जा सकता है 1540 के आसपास, ठीक है। तो दीज आर कॉल्ड अपॉर्चुनिटी. मैं हमेशा से कह रहा हूँ कि हज़ार ग्यारह सौ साठ के आसपास आता है तो आप उसको बाय करो, ठीक है। तो अभी वेट कर लो, हो सकता है कि थोड़ा ऊपर आके वापस से थोड़ा बहुत नीचे आ जाएगा, but I think this is a good level to get hands in Ethereum. Next Ethereum को लेकर एक अच्छा खासा स्टेटमेंट आया फ्रॉम डेविड गाइंडर की तरफ से आया, जो फंड स्ट्रेट ग्लोबल एडवाइज़र हैं, और उन्होंने कहा है कि ethereum जो है उसका जो टारगेट है 10,500 के आसपास जा सकता है।
तो ऑफ कोर्स जा सकता है, ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिस स्पीड से ethereum चल रहा है, क्योंकि ethereum के अंदर बहुत सारी पॉजिटिव चीज़ें हैं जो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ डिस्कस किया हुआ है पिछली वीडियोस के अंदर। इसकी डिफाई की हम बात करते हैं तो right now it manages around 23 billion अपने प्लेटफॉर्म पे मैनेज कर रहा है, पहले के मुताबिक 23 गुना ज़्यादा। इससे क्या हो रहा है कि ethereum की जो सप्लाई तो कम हो रही है लेकिन उसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। डिमांड क्यों बढ़ रही है? क्योंकि डिफाई पे जो भी ट्रांजैक्शन हो रहे हैं उसकी फ़ीस पे की जा रही है थ्रू ethereum, ठीक है। तो डेट्स वाई ethereum का जो प्राइस है अच्छा खासा ऊपर जा सकता है। तो फाइनली एक रिकैप ले लेते हैं, btc के ऊपर ले लेते हैं कि btc जो है एक रेड चैनल को अगर ब्रेक कर रहा है और अगर ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल को नीचे की तरफ ब्रेक कर रहा है तो as per the calculation of symmetrical triangle ये नीचे जा सकता है पच्चीस हज़ार तक, ठीक है, ये हमें अभी ये बता रहा है। ओके, नेक्स्ट ethereum का हम चेक कर रहे हैं तो ethereum जो है अपना आ, जो डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग वेज पैटर्न है उसके अंदर अभी चल रहा है और एग्जैक्टली वहाँ पे उसको हिट हुआ है और अगर यहाँ से ये ऊपर की तरफ जाता है तो तेरह सौ साठ के ऊपर जाएगा। ओके, और फोर आवर का अगर हम चार्ट देखते हैं btc का तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बन चुका है अब छोटा सा एक ग्रीन कैंडल। जैसे मैंने कहा था कि ये रेड कैंडल है और 200 मूविंग एवरेज पर अटका पड़ा है, तो कभी भी ये चेंज हो सकता है क्योंकि 200 मूविंग एवरेज को तोड़ना इतना आसान नहीं है। And this is the first choice for any investor, any trader to buy above 200 moving average, ठीक है। तो यहाँ से अगर हिट हो के ये ग्रीन कैंडल बन गया तो मेरे हिसाब से फिर प्राइस यहाँ से थोड़ा बहुत ऊपर जा सकता है। आप वापस से चौंतीस पैंतीस हज़ार यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो ये था एक क्विक अपडेट ऑन btc, ethereum और क्यों मार्केट गिर रहा है, उसके पीछे क्या कारण है। कॉइन बेस का जो प्रीमियम है वहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा सेल ऑफ हुआ है, ठीक है। तो यही कारण है। बाकी ओवरऑल न्यूज़ जो है वो सारी पॉजिटिव है, तो मेरे हिसाब से आप में से किसी को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। और ऑल्ट्स पे नज़र रखो, मेरे ख्याल से ऑल्ट जो है वो अच्छे खासे नीचे गिरे हैं। तो मैं यहाँ पे ये कहूँगा ऑल्ट्स जो हैं एज़ पर द जो स्टैट्स हमें और दिख रहे हैं कि लास्ट वीक के अंदर 92% ऑफ द ऑल्ट कॉइन्स जो हैं जिसमें जो ग्रोथ हुई है they have outperformed BTC। तो that's why we have to diversify our investment. BTC, Ethereum, DeFi coins, उसके बाद कुछ अच्छे ऑल्ट कॉइन्स, इस हिसाब से हमें उसे डिवाइड करना है। तो मैं यही देख रहा हूँ कि अगर प्राइस थोड़ा बहुत और नीचे आता है तो ऑल्ट्स जो है उसकी प्राइस और नीचे आ जाएंगी। तो अगर आप लोग सोच रहे हैं ऑल्ट के अंदर इन्वेस्ट करना तो मैं कहूँगा कि थोड़ा सा और इंतज़ार कर लीजिए। वीकेंड्स है, सैटरडे संडे का वेट कर लीजिए। देखते सैटरडे संडे कुछ ना कुछ मार्केट में अच्छा खासा ऊपर नीचे मूव हो सकता है इन बिटवीन, और फिर हम देखते हैं ऑल्ट्स कहाँ पे हैं, then we should invest in alts. Okay, तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक दीजिए और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है वो आप लोग से मिस ना हो। तो इसके बाद और भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होंगे आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। तो दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए take care and have a great day.